हेलो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज हम ह्यूमन हेल्थ से रिलेटेड कुछ बेसिक पॉइंट्स के बारे में जानने की कोशिश करेंगे जो कि आपको पता होना चाहिए और ये सभी पॉइंट्स आपको आगे जाके काम आएंगे। तो आज हम जानने वाले हैं हमारे pulse rate, oxygen level, body temperature, normal BP, ये सभी नॉर्मल कितनी होनी चाहिए। ये सभी चीज़ें आपको आगे जाके काम आएगी। अगर आप एक मेडिकल प्रैक्टिशनर है या फिर मेडिकल स्टूडेंट हैं या फिर आप कहीं पे प्रैक्टिस करते हैं तो ये सभी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में हम यही सब बारे में डिटेल में जानकारी देने वाले हैं, पॉइंट्स बाइज पॉइंट। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट वीडियो है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हमारा जो पॉइंट्स है वो है largest organ of human body. जो हमारी ह्यूमन बॉडी होती है सबसे लार्जेस्ट ऑर्गन कौन सी होती है, वो होती है skin. Total bone in human body यानी कि कुल हड्डियों की संख्या कितनी होनी चाहिए, वो होती है 206। यानी कि जो हमारे बॉडी की जो कुल हड्डियों की संख्या होती है वो 206 होती है। Total muscles in human body जो कि मांसपेशियों की कुल संख्या कितनी होनी चाहिए, वो छः सौ उनतालीस। Largest gland of human body, सबसे बड़ी ग्लैंड कहाँ पे होती है, वो होती है लीवर के, लीवर को कहा जाता है largest gland. And largest artery of human body जो कि आयोटा को कहा जाता है, जो कि हार्ट के हार्ट में होता है, इसे महाधमनी भी कहा जाता है। तो आप इसे भी जान सकते हैं ऐसे। Normal temperature of human body, जो ह्यूमन बॉडी के जो नॉर्मल टेम्परेचर होती है, तापमान होती है, वो कितनी होनी चाहिए, वो होती है सैंतीस डिग्री सेल्सियस एंड अट्ठानवे पॉइंट छः फ़ारेनहाइट होनी चाहिए, ये नॉर्मल माना जाता है। नेक्स्ट है लाइफ ऑफ आरबीसी। आरबीसी की जो जीवन काल होती है वो कितनी दिन होनी चाहिए, वो होती है एक सौ बीस दिन, यानी कि चार मंथ की होती है। चार मंथ में आरबीसी डिस्ट्रॉय हो जाती है। लाइफ ऑफ डब्ल्यूबीसी, डब्ल्यूबीसी का जीवन काल कितनी होनी चाहिए, डब्ल्यूबीसी का जो जीवन काल होता है वो दस से पंद्रह दिन होता है। दस से पंद्रह दिन के अंदर वह रिजनरेशन हो जाता है, यानी डिस्ट्रॉय होकर रिजनरेशन करने लगता है। लार्जेस्ट पार्ट ऑफ ब्रेन, यानी कि जो ब्रेन की जो लार्जेस्ट यानी कि बड़ी पार्ट होती है वो कौन सी होती है, वो होती है सेरिब्रम। ब्रेन का जो सबसे बड़ा पार्ट सेरिब्रम को कहा जाता है। Largest endocrine gland, thyroid gland को एंडोक्राइन ग्लैंड कहा जाता है। पीएच मान, जो ब्लड की जो पीएच मान होती है वो कितनी होनी चाहिए, वो होती है सात पॉइंट चार। Smallest cell in human body, जो सबसे छोटी कोशिका कहाँ पर होती है, वो होती है मेल के जो स्पर्म होती है वो सबसे छोटी कोशिका होती है। और जो largest cell in human body होती है वो फीमेल के ओवम जो होती है वो सबसे लार्जेस्ट होती है, यानी कि बड़ी कोशिका माना जाता है। Blood bank in human body, जो ब्लड बैंक को का, किसे कहा जाता है, वो स्प्लीन को कहा जाता है। जो ब्लड बैंक होती है वो स्टोरेज कहाँ पे होती है ब्लड, वो स्प्लीन में स्टोरेज होती है। नेक्स्ट है हमारा Number of chromosome in human body, जो कि जो बॉडी होती है उसकी क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है, ये होता है छियालीस जोड़ी होता है। Total blood in human body in litres, यानी कि जो बॉडी बॉडी की जो ह्यूमन बॉडी होती है उसके अंदर टोटल ब्लड की कितनी होनी चाहिए, जो लीटर्स कितनी होनी चाहिए वो होती है फाइव लीटर्स। यानी कि जो सामान्य व्यक्ति होती है उनके अंदर पाँच लीटर खून प्रेजेंट रहता है बॉडी में। नॉर्मल blood pressure रेंज, जो कि स्वस्थ मनुष्य की जो नॉर्मल blood pressure होती है वो कितनी होनी चाहिए, यानी कि 120 और 80 ये नॉर्मल रेंज में माना जाता है। ऐसे आप जान सकते हैं। होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल Sk Pharmacy को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी भी इस चैनल पर प्रोवाइड करते रहते हैं हम, तो हमारे चैनल Sk Pharmacy को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, tata, take care.